JAI HIND DOSTO, Kaise hain aap log। तो आज हम बात करने वाले हैं साल 2015 में आई एक slasher film Most Likely To Die के बारे में। दोस्तों, फिल्म की स्टार्टिंग में हमें एक घर दिखाया जाता है जो कि जंगलों के बीचों बीच था। वो घर रे नाम के आदमी का था जो कि एक फॉर्मर हॉकी प्लेयर था। तभी उसे उसकी गर्लफ्रेंड एशली का कॉल आता है जो उसे बताती है कि उन सबने एक रीयूनियन प्लान किया है जहां उनके सभी हाई स्कूल दोस्त उसके घर में मिलने आने वाले हैं। ये सुन के रे बहुत खुश हो जाता है और अपनी गर्लफ्रेंड के आने का इंतजार करता है। जब एशली उसके घर में पहुंचती है तो वो उसे आवाज लगाती है, लेकिन रे उसका कोई भी जवाब नहीं देता। तभी एशली को दीवार पे अपने सारे दोस्तों की फोटो नजर आती है जिसपे वो लिखा हुआ था जो उन्होंने हाई स्कूल में अपने लिए लिखा था। वो अपने नाम के नीचे देखती है कि वहाँ लिखा है most likely to have her name in light. तभी उसे टेबल पे एक नोट मिलता है जिसपे लिखा था कि मुझे ढूंढो। ये देख के उसे लगता है कि शायद रे कोई मजाक कर रहा है। जब वो बेडरूम में जाती है तो उसे हाई स्कूल ग्रेजुएशन के कपड़े मिलते हैं और वहाँ एक नोट पड़ा था जिसमें लिखा था कि वो बहुत ठंडी हो रही है। फिर उसे आईने पे एक नोट दिखता है जिसपे लिखा होता है कि वो ठंडी है अपनी कब्र की तरह। ये देख के वो डर जाती है और समझ जाती है कि रे ऐसा प्रैंक नहीं कर सकता। जब वो वहां से बाहर निकलने की कोशिश करती है तो देखती है कि सभी दरवाजे बंद हैं। तभी उसकी नजर अपनी फोटो पे पड़ती है जिसपे किसी ने क्रॉस लगा दिया था। ये देख के एशली डर जाती है और खिड़की खोल के वहां से भागने लगती है। वो भागते हुए एक शैक के पास पहुंचती है जहां एक फंदा लगा हुआ था। वो उस फंदे में फंस जाती है और कोई उसे शैक के अंदर खींच लेता है और उसके बाद उसे जान से मार डालता है। फिर हमें गैबी नाम की लड़की दिखाई जाती है जो वहां पे रीयूनियन के लिए आई थी। गैबी एक फेमस पोकर प्लेयर थी और उसमें उसने काफी इनाम जीते थे। तभी वहां उसे एक बंदा मिलता है जो हाई स्कूल में उन्हें दारू सप्लाई किया करता था। वो उसे देख के बहुत खुश होता है और उससे कहता है कि क्या उसने उसे पहचाना। वो आदमी उसे बताता है कि हाई स्कूल के बाद रे ने उसे अपने साथ रख लिया था और तब से ही वो उसके घर का देखभाल करता है। ये सुन के एशली उसे अलविदा कहती है और घर में जाती है जहां वो दीवार पे टंगी सबकी फोटोज देखती है। वो एशली की फोटो देख के डर जाती है क्योंकि उस पे रेड क्रॉस बना हुआ था। तभी वो वहां ब्रैड की फोटो देखती है जो कि उसका बॉयफ्रेंड हुआ करता था। ये देख के उसे काफी अजीब लगता है क्योंकि उसे नहीं पता था कि ब्रैड भी वहां पे आने वाला है। वो वहां से जब बाहर निकलने के लिए जाती है तो उसकी दोस्त जेड उसे आके वहां रोक देती है। जेड उससे कहती है कि उसे इतने साल बाद मिलके उससे बहुत खुशी हुई। गैबी उससे कहती है कि उसे पता था कि ब्रैड यहाँ पे आने वाला है, फिर भी उसने उसे यहाँ पे क्यों बुलाया। जेड उसे बताती है कि ब्रैड बेशक अब एक बड़ा एक्टर बन गया होगा, लेकिन वो है तो उनका दोस्त ही, इसीलिए उसने उसे भी यहाँ पे बुला लिया था। तभी वहाँ पे बाकी लोग भी आ जाते हैं जिनके नाम होते हैं सिमोन, लेमोन, डीजे और फ्रेडी। वो सभी बैठ के अपने हाई स्कूल की बातें करते हैं जिससे उनकी यादें ताज़ा हो जाती हैं। तभी उन्हें वहाँ पे हाई स्कूल की एल्मनाक मिलती है जिसमें सबकी फोटोज थी और एक बंदे की फोटो पे कट लगा हुआ था और उस पे लिखा था कि Most Likely To Die. दोस्तों, जिसकी फोटो पे कट लगा था उसका नाम जॉन था और इन सभी ने हाई स्कूल में उसके साथ एक बहुत बड़ा प्रैंक किया था जिसकी वजह से उसकी जिंदगी बर्बाद हो गई थी। ये लोग उसी बात को याद करते हैं और कहते हैं कि उन्हें उसके साथ ये प्रैंक नहीं करना चाहिए था। दोस्तों, दरअसल इन सभी ने जॉन की फोटो काट दी थी क्योंकि वो काफी अजीब था और उस पर लिख दिया था Most Likely To Die.
उसके बाद इन लोगों ने चुपके से उसके लॉकर में एक गन रख दी थी और जब वो पकड़ा गया तो उसे चाइल्ड जेल में भेज दिया गया, जिससे उसकी लाइफ बर्बाद हो गई और वो ग्रेजुएशन नहीं कर पाया। ये सभी बातें करके वो सभी काफी उदास होते हैं क्योंकि उन्हें पछतावा था वो प्रैंक करने का। तभी ब्रैड वहाँ पे आता है जो कि एक फेमस एक्टर था। वो अपने साथ अपनी मॉडल गर्लफ्रेंड को भी लाया होता है जो कि काफी सुंदर थी। गैबी जब ब्रैड और उसकी गर्लफ्रेंड को देखती है तो उसे काफी जलन होती है। वो गुस्से में बालकनी में चली जाती है तो जेड उसे मनाने आती है। जेड उससे कहती है कि अब वो पुरानी बातों को भूल जाए और एक नई शुरुआत करे, लेकिन गैबी कुछ भी भूल नहीं सकती थी। वो जेड से कहती है कि ब्रैड उसे तब छोड़ के गया था जब उसे उसकी सबसे ज्यादा जरूरत थी। तभी वहाँ पे फ्रेडी आ जाता है जो अपने रीयूनियन को रिकॉर्ड कर रहा था। जब वो वहाँ से चला जाता है तो जेड गैबी को बताती है कि उसकी एक गर्लफ्रेंड है। ये सुन के गैबी बहुत खुश होती है और उससे कहती है कि वो कब उसकी गर्लफ्रेंड से उसे मिलवा रही है। उसके बाद वो सभी हॉट टब में जाके वहाँ पे बातें करते हैं। कुछ देर बाद ब्रैड जब अंदर जाता है तो देखता है कि गैबी टेबल के नीचे से कुछ निकाल रही है। वो उसकी मदद करने के लिए आगे बढ़ता है तो गैबी उससे कहती है कि उसे उसकी मदद की कोई जरूरत नहीं है। वो गैबी से कहता है कि क्या वो उसे एक और चांस देगी, तो गैबी उसे मना कर देती है। इधर ब्रैड की गर्लफ्रेंड जब कपड़े बदल रही होती है तो वो केयर टेकर उसे देख रहा होता है। तभी उसके पीछे एक किलर आता है जिसने ग्रेजुएशन के कपड़े पहने थे। वो उस केयर टेकर के गले में रस्सी डाल के उसे खींचता है जिससे उसका गला दब जाता है और उसकी मौत हो जाती है। इधर सिमोन और लेमोत अकेले ही हॉट टब में होते हैं, जहां सिमोन लेमोत को बताती है कि उसने शादी करी थी लेकिन कुछ सालों बाद उसका डाइवोर्स हो गया था। ये सुन के लेमोत उससे कहता है कि वो हाई स्कूल में उसे पसंद किया करता था, लेकिन वो कभी भी इस बात का इजहार नहीं कर पाया क्योंकि वो स्कूल में प्रेसिडेंट थी, जिसपे कई सारे लड़के मरते थे और वो उसे कभी चूज नहीं करती। ये सुन के सिमोन उसे किस करती है और कहती है कि अब वो बहुत हैंडसम हो गया है। वो उसे दस मिनट में ऊपर के बेडरूम में बुलाती है तो वो दोनों वहां जाते हैं। इधर घर में सभी लोग पोकर खेल रहे होते हैं, जहां गैबी जानबूझ के ब्रैड से हार जाती है। उसके बाद वो वहां से बाहर चली जाती है और ब्रैड उसके पीछे आता है। ब्रैड उससे कहता है कि वो उससे जानबूझ के क्यों हारी, तो वो उससे कहती है कि वो उससे जानबूझ के नहीं बल्कि उसने उसे हराया है। वो उससे पूछती है कि वो उससे क्या चाहता है, वो साफ साफ बता सकता है। ये सुन के ब्रैड उससे कहता है कि उसकी गर्लफ्रेंड एक पोकर चैरिटी करवा रही है जिसमें वो चाहती है कि वो वहाँ पे खेले ताकि वहाँ पे बहुत सारी ऑडियंस आए और चैरिटी में पैसा बन सके। ये सुन के गैबी उससे कहती है कि वो बहुत मतलबी इंसान है और सिर्फ अपने मतलब के लिए वो उससे बात कर रहा है। जब वो दोनों रिलेशनशिप में थे तो वो प्रेग्नेंट हो गई थी, लेकिन ऐसे मुश्किल वक्त में वो उसे छोड़ के भाग गया था क्योंकि उसे अपना करियर प्यारा था। ये सुन के ब्रैड को बहुत बुरा लगता है और गैबी वहां से आगे चली जाती है। तभी गैबी को आगे एक शैक दिखता है जिसमें जनरेटर था। जब वो उस शैक के अंदर जाती है तो देखती है कि वहां पे एशली की लाश पड़ी है जिसका गला काट के उसे बेरहमी से मारा गया है। ये देख के वो हैरान हो जाती है और जोर से चिल्लाती है। तभी फ्रेडी वहां आता है और एशली की लाश को देख के बहुत डर जाता है। इधर सिमोन और लिमोन जब इंटीमेट हो रहे होते हैं तो अचानक डीजे उनके कमरे में आ जाता है। वो उनसे कहता है कि एशली के साथ कुछ बुरा हुआ है तो लेमोंट उसके साथ जाता है और सिमोन उस घर में अकेले उसका इंतजार करती है।
ये सभी इस बात से हैरान होते हैं कि आखिर एशली को कौन मार सकता है। उन्हें लगता है कि शायद रे ने उसे मारा है क्योंकि वो सुबह से ही दिखाई नहीं दिया है। लेमोंट उससे कहता है कि वो अपनी गाड़ी लेके पुलिस के पास जा रहा है और वो सभी एशली की लाश के पास जाते हैं। ब्रैड उनसे कहता है कि उन्हें जनरेटर ऑफ कर देना चाहिए तो वो सभी राजी हो जाते हैं। जब ब्रैड उस जनरेटर को ऑफ करता है तो घर की लाइट भी चली जाती है। सिमोन घर में अकेली होती है और तभी उसे वहाँ पे किसी की आवाज आती है। वो कैंडल लेके उस आवाज के पीछे जाती है तो देखती है कि वहाँ पे कोई नहीं है। तभी उसके सामने वो किलर आ जाता है जिसे देख के वो डर जाती है। वो किलर उसे पकड़ के उस पर हमला कर देता है और अपनी हैट से उसका गला काट देता है जिससे उसकी मौत हो जाती है। उसके बाद वो उसकी लाश के पास खड़ा होता है और हम देखते हैं कि उसने एक मास्क पहना है जिसपे लिखा हुआ है डाई। यानी दोस्तों हो सकता है कि शायद ये जॉन है जो अपने प्रैंक का बदला इन सबसे ले रहा है। इधर लेमोंट जब पुलिस के पास जा रहा होता है तो उसकी गाड़ी अचानक रुक जाती है क्योंकि किसी ने उसकी गाड़ी की पेट्रोल की पाइप काट दी थी जिससे सारा पेट्रोल नीचे गिर गया था। इधर गैबी और जेड उस शैक के पास होते हैं जहां जेड गैबी को बताती है कि वो एक स्कूल टीचर को डेट कर रही है। ये सुन के गैबी बहुत खुश होती है, लेकिन उसके दिमाग में ये चल रहा था कि एशली को किसने मारा होगा। जब जेड वहां से चली जाती है तो डीजे गैबी के पास आता है। वो उससे कहता है कि वो बहुत स्ट्रांग वुमेन है जिसने बहुत कुछ झेला है। गैबी उससे पूछती है कि वो अचानक ऐसी बातें क्यों कर रहा है, तो डीजे उसे बताता है कि वो सच कह रहा है। जब ब्रैड ने अपनी एक्टिंग के लिए उसे छोड़ा तो उसने अपने आप को संभाला और पोकर में उसने हार्डवर्क किया जिससे उसे सक्सेस मिली। वो गैबी से ये भी कहता है कि वो दोनों एक ही समान हैं क्योंकि उन दोनों को स्टार्टिंग से ही धोखे मिले हैं। ये सुन के गैबी उससे कहती है कि वो सही कह रहा है। तभी ब्रैड वहां भागते हुए आता है और जनरेटर को ऑन कर देता है। वो उनसे कहता है कि किसी ने सिमोन को मार दिया है तो वो सभी उसकी लाश के पास जाते हैं। वो देखते हैं कि सिमोन की लाश हॉट टब में तैर रही है और ये देख के वो सभी डर जाते हैं। वो किलर एक एक करके सबको मार रहा था और उसके बाद उनकी फोटो पे क्रॉस लगा रहा था। तभी वो सब वहां से भागने के लिए अपनी गाड़ियों के पास जाते हैं और देखते हैं कि उनकी गाड़ी की पेट्रोल की पाइप किसी ने काट दी है जिससे सारा पेट्रोल नीचे गिर गया है और वो लोग वहां से नहीं भाग सकते। वो लोग घर में बैठ के चर्चा करने लगते हैं कि आखिर कातिल कौन है। उन्हें पूरा शक रे पे होता है क्योंकि वो वहां से गायब था। कुछ देर बाद फ्रेडी, गैबी और जेड वॉशरूम जाते हैं जहां जेड गैबी को बताती है कि रे ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकता क्योंकि वो अक्सर रे से मिलने यहाँ पे आया करती थी। तभी जेड एक ड्रॉर खोल के उसके अंदर से बुक निकालती है जिसके अंदर एक गन होती है जो कि रे ने रखी थी। वो गैबी को कहती है कि रे ने उसे इस गन के बारे में बताया था क्योंकि वो उस पर काफी ट्रस्ट करता था। जब गैबी अंदर जाती है तो फ्रेडी जेड के साथ बाहर बैठता है। वो उससे कहता है कि वो पहले बहुत दारू पिया करता था, लेकिन एक दिन ड्रिंक एंड ड्राइव करने की वजह से उसका एक्सीडेंट हो गया और उसके बॉयफ्रेंड की मौत हो गई और उसके बाद से ही उसने दारू पीना छोड़ दिया। इधर अंदर गैबी जब हैंड वॉश यूज करती है तो देखती है कि उसके अंदर खून पड़ा हुआ है। ये देख के वो काफी डर जाती है और वहां से बाहर निकलती है। वो सभी बैठ के चर्चा करते हैं कि कहीं कोई उनके साथ प्रैंक तो नहीं कर रहा। ब्रैड की गर्लफ्रेंड ब्रैड से कहती है कि वो जा रही है उन लाशों को चेक करने के लिए ताकि उसे पता चल सके कि कहीं वो नकली तो नहीं है। वो ब्रैड से पूछती है कि क्या वो उसके साथ आ रहा है तो ब्रैड उसे साफ इनकार कर देता है। ये देख के डीजे उसकी गर्लफ्रेंड के साथ चला जाता है ताकि वो उसे प्रोटेक्ट कर सके।
तभी इन चारों को घर में एक रिंगटोन सुनाई देती है और जब वो उसके पीछे जाते हैं तो देखते हैं कि वहाँ पे एक फोन पड़ा हुआ है। ब्रैड जब उस फोन को उठाता है तो कोई उससे कहता है कि वो बहुत जल्द मरने वाला है। तभी वो किलर उनके सामने आ जाता है जिसे देख के वो सभी डर जाते हैं। वो ब्रैड को पेपर कटर से स्टैब करने लगता है, लेकिन तभी गैबी रे की गन लेके वहाँ आ जाती है और उस पर तान देती है, जिससे वो किलर डर के वहाँ से भाग जाता है। वो लोग ब्रैड को उठा के सोफे पे लटाते हैं और उससे कहते हैं कि वो हिम्मत ना हारे, वो जल्द ही उसे हॉस्पिटल ले जाएंगे। जख्मी अवस्था में ब्रैड गैबी से माफी मांगता है जो भी उसने उसके साथ किया। वो उससे कहता है कि जब वो प्रेग्नेंट हुई थी तो उसे उसके साथ रहना चाहिए था, ना कि अपने करियर के लिए भाग जाना चाहिए था। ये सुन के गैबी उसे माफ कर देती है और उससे कहती है कि वो हिम्मत ना हारे। तभी रे की गर्लफ्रेंड वहां पे भागी हुई आती है और उनसे कहती है कि बाहर डीजे पे किसी ने हमला किया है और वो उसके पीछे भी आ रहा है। तभी वो किलर वहां आ जाता है और अपनी टोपी फेंक के उस पे मारता है, जिससे वो टोपी उसकी गर्दन में लगती है और उसका गला कट जाता है। उसके बाद वो किलर उसका गला धड़ से अलग कर देता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। ये देख के गैबी वहां से भागने लगती है और वो किलर उसका पीछा करता है। तभी गैबी देखती है कि आगे का रास्ता बंद है तो वो किलर उसे मारने के लिए आगे बढ़ने लगता है। गैबी चिल्ला के जेड को आवाज लगाती है तो जेड अपनी गन लेके वहां आती है और उस किलर को मारने की कोशिश करती है, लेकिन वो किलर बहुत तेज होता है जो वहां से तुरंत भाग जाता है। गैबी जेड से गन मांगती है और उससे कहती है कि वो उस किलर के पीछे जा रही है ताकि वो उसे मार सके। वो उस किलर को बहुत देर तक ढूंढती है लेकिन वो उसे कहीं नहीं मिलता। जब वो ऊपर जाती है तो देखती है कि वो किलर उसके सामने खड़ा है। वो उसे शूट कर देती है लेकिन तभी उसे पता चलता है कि वो उसकी रिफ्लेक्शन थी और ठीक उस आईने के पीछे उसकी दोस्त जेड खड़ी थी, जिसको उस किलर ने बांध के वहां पे खड़ा किया था। ये देख के गैबी अपनी गन छोड़ देती है और जेड के पास जाके उससे कहती है कि वो उसे माफ कर दे क्योंकि उसने गलती से उस पर गोली चला दी। वो किलर ठीक गैबी के पीछे खड़े होके ये सब देख रहा होता है लेकिन वो उसे कुछ नहीं करता और वहां से चला जाता है। इधर लेमोट जब वापस आ रहा होता है तो उसे डीजे जमीन पे गिरा हुआ मिलता है। वो उसे उठाता है और पूछता है कि उसके साथ क्या हुआ, तो डीजे उससे कहता है कि सिमोन मर चुकी है। ये सुन के सिमोन को बहुत बुरा लगता है और वो डीजे से पूछता है कि उसे किसने मारा होगा। तभी डीजे अपनी जेब से पेपर कटर निकालता है और उससे कहता है कि उसने ही उसे मारा है। ये कह के वो उस पेपर कटर से उस पर वार कर देता है जिससे लेमोट जख्मी हो जाता है। उसके बाद वो आइस हॉकी स्टिक उसके मुंह में डाल के उसका गला काट देता है जिससे लेमोट की मौत हो जाती है। यानी दोस्तों वो डीजे ही था जो ये सब कर रहा था। तभी डीजे गैबी, फ्रेडी और ब्रैड के पास आता है और वो अपने साथ में रे को भी लाया था उस किलर के कपड़े पहना के। वो फ्रेडी और गैबी पे गन तान देता है और उनसे कहता है कि उसी ने सबको मारा है और वो उनकी मौत का सारा इल्जाम रे पे डालने वाला है। गैबी उससे पूछती है कि उसने ऐसा क्यों किया, तो वो उससे कहता है कि वो जॉन का बचपन का दोस्त था जिसके साथ उन सबने एक बहुत गंदा प्रैंक किया था। वो लोग जॉन के साथ बचपन में खेला करते थे लेकिन उसी लड़के के साथ उन्होंने गंदा प्रैंक किया। वो उन्हें यह भी बताता है कि जेल से छूटने के बाद जॉन उसे मिला था और उसके बाद उसे कहीं पे भी जॉब नहीं मिली क्योंकि वो कभी ग्रेजुएशन कर ही नहीं पाया था। वो काफी सिंसियर लड़का था जिसको अपनी पढ़ाई से प्यार था, लेकिन उन सब ने उसकी पढ़ाई छीन ली थी, इसीलिए वो हार गया था और उससे मिलने के कुछ दिनों बाद उसने आत्महत्या कर ली थी। उसकी मौत से उसे एहसास हुआ कि उन्होंने उसके साथ बहुत गलत किया और फिर उसने उसका बदला लेने का प्लान किया। उसी ने ये रियूनियन प्लान किया था ताकि वो सबको मार के उसका बदला ले सके।
ये जान के उन सभी को बहुत बुरा लगता है और डीजे फ्रेडी और गैबी से पूछता है कि क्या वो दोनों उसका साथ देंगे। फ्रेडी डर के मारे हाँ कर देता है और गैबी भी उसे हाँ कर देती है। डीजे उससे कहता है कि उसे फ्रेडी पे विश्वास है, लेकिन गैबी इतनी जल्दी हाँ कैसे कर सकती है। वो उसे एक पेपर कटर देता है और उससे कहता है कि वो ब्रैड को इससे मार डाले, फिर उसे यकीन हो जाएगा कि वो भी उनके साथ है। गैबी उस पेपर कटर को छोटा कर देती है और उसके बाद ब्रैड को उससे स्टैब करती है। ये देख के डीजे बहुत खुश होता है और ब्रैड को वो बंदूक से मारने वाला होता है, लेकिन तभी गैबी उसकी गन उससे मांगती है और उससे कहती है कि वो उसे मारेगी। वो गैबी पे विश्वास करके गन दे देता है तो गैबी उल्टा उसे ही शूट कर देती है, जिससे डीजे मर जाता है और वो लोग रे को आजाद करते हैं। उसके बाद रे गैबी से गन लेता है और डीजे को गुस्से में शूट करता है। उसके बाद वो सभी वहां से निकल जाते हैं और वो किलर वहां पे आता है, जिससे हमें पता चलता है कि डीजे वो किलर नहीं था बल्कि वो उसका साथ दे रहा था। वो किलर डीजे की फोटो पे क्रॉस बनाता है और वो मास्क पहन लेता है और इसी के साथ ये मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी इस फिल्म की कहानी, जहां एक रीयूनियन एक ब्लडी रीयूनियन बन गया था, क्योंकि हाई स्कूल में इन लोगों ने जॉन नाम के बंदे के साथ प्रैंक किया था जिससे उसकी जिंदगी बर्बाद हो गई थी और कई सालों बाद जॉन इस रीयूनियन में लौटा और उसने उनसे बदला लिया। दोस्तों यानी वो किलर जॉन ही था और डीजे बस उसका साथ दे रहा था और डीजे ने उन सबको ये झूठ बोला था कि जॉन ने आत्महत्या कर ली है, बल्कि जॉन अभी जिंदा था जो उन लोगों को मार रहा था। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं नोटिफिकेशंस के लिए। मूवी लिंक्स के लिए आप हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।